जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ santan saptami vrat के बारे में। santan saptami vrat के सामान से लेके पीरियड से लेके जो भी सवाल आपके मन में आ रहे थे उन सारे प्रश्नों का जवाब जो है वो मैंने वीडियो के माध्यम से आप सबको दे दिया है। फिर भी अभी बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो मुझे मिल रहे हैं और मैं कोशिश कर रही हूँ कि आप सबके प्रश्नों का जवाब जो है वो वीडियो के माध्यम से दे पाऊँ, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब वीडियो डाल देती हूँ तो बहुत सारी और बहनें देखती हैं तो उनको भी सुविधा हो जाती है पूजा करने में या बहुत सारी जानकारी प्राप्त करने में। कमेंट केवल एक का जवाब कमेंट में, वैसे मैं कोशिश करती हूँ कमेंटों का जवाब भी देती हूँ और वीडियो जो है वो भी बना देती हूँ। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आपके मन में भी कोई प्रश्न चल रहा है, कोई उथल पुथल है, कोई समस्या है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं भी, मैं आपके भी प्रश्नों का जवाब जो है वो वीडियो के माध्यम से ज़रूर दूंगी। आज मैं कुछ प्रश्न लेने वाली हूँ जो मुझे आज मिले हैं और वो कौन-कौन से प्रश्न हैं, चलिए एक नज़र जो है वो डाल लेती हूँ। पहली बात तो मैं बता दूं कि santan saptami का जो व्रत है, बहुत सारे लोगों के मन में मतभेद था, उसके लिए मैंने कल वीडियो डाल दिया था कि 21 तारीख को रखा जाएगा कि 22 को, तो व्रत जो है वो 22 तारीख को रखा जाएगा। एक बज के पैंतीस मिनट से पहले ही आपको पूजा जो है वो समाप्त कर लेनी है, क्योंकि उसके बाद अष्टमी तिथि जो है वो लग जाएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अभी प्रश्नों का जवाब जो है वो मैं आप सबको दे देती हूँ। पहला जो प्रश्न है वो ये है कि पहली बार व्रत जो है वो किससे रखें, चूड़ी से रखें या धागा से रखें। मतलब जो भी माताएं बहनें पहली बार इस व्रत को कर रही हैं, क्योंकि अभी मनमास पड़ा है तो मनमास में चूड़ी बनवाई जाती है, तो बहुत सारे प्रश्नों, बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो आ रहे हैं कि दीदी पहली बार व्रत जो है वो अगर हम कर रहे हैं तो हमने चूड़ी नहीं बनवाई है तो क्या करें, हम धागा से रह लें। तो देखिए पहली बार अगर आप व्रत कर रहे हैं सबसे शुभ है कि आप धागा से रहें। और जो बहनें पुत्र की प्राप्ति के लिए इस व्रत को कर रही हैं या संतान की प्राप्ति के लिए कर रही हैं, या मान लीजिए कि पहली बार इस व्रत को उठा रही हैं कि उनके घर में कोई संतान जो है वो, वो नहीं है और महादेव की कृपा चाहते हैं इसलिए आप व्रत को कर रहे हैं, तब भी आप धागा से व्रत जो है वो कर सकते हैं। या आपके घर में कोई समस्या है, बजट नहीं है, जो भी है, आप धागा में सात गांठें लगा के उसकी विधिवत पूजा कीजिए। आ, मतलब किस प्रकार से पूजा करना है, पूजा के स्थान पे आपको रखना है। फिर उसके बाद जब अग्यारी होगी उसमें जो है वो तपावन करना है, उसके बाद अपने सीधे हाथ में बांध देना है। मैंने वीडियो जो है वो बना रखी है। क्या है कि जो पहली बार व्रत कर रही हैं, अगर आप सोने की चूड़ी, चांदी की चूड़ी, सोने का छल्ला, सोने की अंगूठी, चांदी की अंगूठी, चांदी का छल्ला या धागा, जो भी आपके बजट में है, जिस प्रकार से आप कर सकती हैं, आप बनवा सकती हैं।
या आप चाहें पहली बार आप ऐसे ही कर रही हैं। मान लीजिए बहुत सारे लोगों के मन में ये भी प्रश्न आता है ना कि जैसे हमने पहली बार जो santan saptami का व्रत है वो किया और हमने किसी भी अपनी मान लीजिए कि जो हमारी मनोकामना है उसको लेके किया कि हमारे घर में दो पुत्रियाँ या एक पुत्री है, हम पुत्र की अभिलाषा लेके जो व्रत है वो कर रहे हैं, तो जब पुत्र हो जाएगा तब चूड़ी बनवाएंगी। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसी भी समस्या है। तो अगर आप बनवाना चाहते हैं तो आप चूड़ी बनवा सकते हैं। चूड़ी अगर आपके बजट में नहीं है तो आप चांदी का छल्ला बनवा सकते हैं। अगर वो भी बजट में नहीं है तो आप धागे में सात गांठें लगा के पूरी विधिवत तरीके से पूजा कर सकती हैं, कोई दिक्कत जो है वो नहीं है। पहली बार वैसे मैं अपना बता दूं स्वयं का कि मैंने जब पहली बार व्रत किया था तो धागा से ही व्रत किया था, क्योंकि पहली बार मैं भी नहीं बनवा पाई थी। मैं भी मतलब अपने शहर से थोड़ा दूर थी और वहाँ पे ये चूड़ी वगैरह कोई जानता नहीं था, तो मैंने जो कलावा है उसमें सात गांठें लगा के और उसकी विधिवत पूजा करके और santan saptami का जो व्रत है वो पहली बार उठाया था। अगर मैं अपना बता दूं, क्योंकि कई बार बहुत सारी बहनों के ये भी प्रश्न आते हैं, दीदी आप अपना बताइए, तो मैं इसीलिए अपना भी शेयर कर रही हूँ कि मैंने पहली बार जो है वो धागा से रहा था। अगर आप धागा से रहना चाहती हैं तो रख सकती हैं, आप चूड़ी बनवा सकती हैं अति उत्तम, आप छल्ला बनवा सकती हैं उससे भी उत्तम। आपके बजट में जो है या आप जो कर सकती हैं, आप भाव स्वरूप जो भी कर सकती हैं वो आप करें। ऐसा नहीं है कि कोई नियम है कि नहीं आपको धागा से ही रहना है या आपको चूड़ी से ही रहना है। अगर आपका बजट है या आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ पे आसानी से मिल जा रही है तो आप चूड़ी छल्ला कुछ भी बनवा लें। अगर नहीं मिल रहा है तो आप धागा से भी रह सकते हैं। तो जो पहला प्रश्न है वो ये हो गया। दूसरा जो प्रश्न है वो ये है कि धागा जब पुराना हो जाए तो उसका क्या करना चाहिए। ये प्रश्न मुझे बहुत मिल रहे हैं। तो देखिए, जब धागा पुराना हो जाता है या आप साल भर उसको पहने रहते हैं, फिर जब अगली santan saptami आती है फिर वो पहला वाला जो धागा है वो निकालते हैं तो आपको समझ में नहीं आता है कि उस धागे का क्या करें। तो कहीं भी ऐसे धागा जो है वो नहीं फेंकना है, क्योंकि ये आपने संतान के लिए रखा था व्रत, और संतान को ऐसे ही कहीं भी नहीं फेंका जाता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। धागे को बहते हुए जल में प्रवाहित करना चाहिए। ऐसा नहीं कि कहीं भी ठहरा हुआ पानी है, मान लीजिए कोई तालाब वगैरह है, कुआं वगैरह, उसमें डाल देना, ऐसा बिल्कुल ना करें। आप किसी गंगा यमुना जो बड़ी धारा होती हैं, जो आप ऐसा नहीं है कि नहीं तुरंत जाएं, आप रखते जाएं कहीं भी, आप अपने मान लीजिए कि कवर्ड वगैरह में उसको बांध दें, फिर जब आप जाएं तो आप लेके चली जाएं, फिर उसको बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं आज ही हमको करना है कि कल करना है। जब ख़राब हो जाए धागा या एक साल बाद आप उतारना चाहती हैं, जब भी आप उतारना चाहती हैं तो उसको बहते हुए जल में ही प्रवाहित करें, आप यूं ही उसको कहीं भी ना फेंकें, इस चीज़ का ध्यान रखें। तीसरा जो प्रश्न है वो ये है कि जो चूड़ी है वो कौन बनवाता है, मतलब माँ बनवाती है या सास बनवाती है। तो देखिए, जो चूड़ी होती है वो सास के द्वारा दी जाती है, क्योंकि सास की संतान आप लिए हो और आने वाली संतान के लिए, क्योंकि जो सास की संतान है और संतान की संतान होने वाली है, इसलिए चूड़ी जो है वो सास बनवाती हैं, ऐसा हमारे यहाँ का नियम है। लेकिन कई बार क्या होता है कि सास का भाई क्या कह सकते हैं, उनकी मर्ज़ी होगी तो देंगी, नहीं मर्ज़ी होगी नहीं देंगी। सबके ऊपर ज़बरदस्ती तो नहीं कर सकते हैं ना कि नहीं हमें बनवा के दो। अगर सास नहीं है तो ससुर भी बनवा सकते हैं। अगर सास ससुर दोनों दोनों जो हैं वो नहीं देना चाहते हैं किसी कारणवश, उनको नहीं लगता नहीं हम नहीं देंगे, हम नहीं दे पाएंगे, हम नहीं बनवाएंगे, जो भी उनके मन में चल रहा हो, आप अपने पति के पैसों से, अपने स्वयं के पैसों से भी जो है वो बनवा सकती हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं आप नहीं बनवाएं, आप अपने पैसों से भी बनवा सकती हैं, पति के पैसों से भी बनवा सकती हैं। अगर सास दे देती हैं चूड़ी बनवा के तो अति उत्तम है, अगर नहीं देती हैं तो आप अपने पति के पैसों से या स्वयं के पैसों से बनवा सकती हैं, कोई दिक्कत जो है वो नहीं है। अपने मायके से ये चूड़ी जो है वो माँ के पैसों से बनवा के ना लाएं, ये मेरा निवेदन है, क्योंकि माँ का जो पुत्र है, जो माँ की संतान है, वो आप हैं और आपका भाई है। तो अपने माँ की जो संतान है वो माँ को अपनी बहू को देने दीजिए, आप उनकी संतान यहाँ लेके ना आए, ऐसा मेरा निवेदन है आप सबसे। तो ये रहे आपके प्रश्नों के जवाब। उम्मीद करती हूँ कि आपको सारे प्रश्नों के जवाब मिल गए होंगे। वीडियो जो है वो आप सबको पसंद आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो आप मुझे सपोर्ट कीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आप सभी माताओं बहनों को santan saptami vrat की ढेर सारी शुभकामनाएं। महादेव की कृपा आपके और आपके संतान के ऊपर हमेशा बनी रहे, वो खूब तरक्की करें और आप सबका खूब नाम रोशन करें, यही कामना करती हूँ। और इसी कामना के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं समाप्त कर रही हूँ। दोस्तों जय माता दी।